CAD CAM solution MEERUT. और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ designing of plastic product for injection molding in NX। NX के अंदर हम लोग मॉडलिंग कैसे करेंगे। बहुत सारे मेरे पास ऐसे कमेंट आए हुए थे यूट्यूब पे व्यूअर्स के, जो कहते हैं सर ड्राइंग को कहाँ से स्टार्ट करें, किस टाइप से मॉडल को स्टार्ट करना चाहिए और प्लास्टिक injection molding के कंपोनेंट किस तरीके से डिज़ाइन करते हैं। तो हम लोग उस टाइप के पार्ट्स को डिज़ाइन करने के लिए, उस टाइप की ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए एक ऑनलाइन कोर्स चला रहे हैं। और आने वाले टाइम में मे बी कि कोई वीडियो सीरीज़ मैं इसमें यूट्यूब पे भी डालूँ इससे रिलेटेड ही। तो इसके अंदर हम लोग क्या कवर करने वाले हैं, basic concept of drawing, drawing कैसे रीड करनी है, कहाँ से स्टार्ट करनी है, वो सब इसके अंदर हम लोग आपको सिखाएंगे। लेकिन इसके लिए प्राइमरी रिक्वायरमेंट क्या है, आपको NX software आना चाहिए। कमांड्स आपको आती हैं, मॉडल बनाने में दिक्कत आती है, ड्राइंग रीड करने में दिक्कत आती है, उस टाइप के स्टूडेंट्स के लिए ये वाली सीरीज़ बहुत बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो यह है कि बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ ड्राइंग, क्योंकि जो भी हमारे पास ड्राइंग आती है उसमें डिफरेंट टाइप के सिंबल होते हैं, नोटिफिकेशन होते हैं, उसमें डिफरेंट टाइप के व्यूज़ होते हैं, उनको कैसे समझना है वो सब हम लोग इसके अंदर कवर करेंगे। वो हम आपको बताएंगे किस टाइप से इंजीनियरिंग ड्राइंग को समझा जाता है, उसके बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है। फिर ड्राइंग्स में अगर 3D की ड्राइंग होती है तो अधिकतर बना लेते हैं, 3D की अगर ड्राइंग आपको मिल जाती है। लेकिन अगर कोई ड्राइंग आपके पास है जो कि 2D में है, जिसका टॉप व्यू फ्रंट व्यू दिया हुआ है, टॉप व्यू साइड व्यू दिया हुआ है, फ्रंट व्यू साइड व्यू दिया हुआ है, मीन्स ऑर्थोग्राफिक ही खाली आपके पास है, तब उसको कैसे हम समझेंगे और उसको कैसे कन्वर्ट करेंगे 3D में, वो हम आपको रीड करना पूरा सिखाएंगे। ड्राइंग को, उसकी डायमेंशन को रीड करना सिखाएंगे, उसके नोटिफिकेशन जो दे रखे हैं उनको समझना सिखाएंगे। ऑर्थोग्राफिक जो ड्राइंग होती है हमारी 2D की, जो हम टॉप व्यू फ्रंट व्यू बोलते हैं, साइड व्यू बोलते हैं, ऑक्सिलरी व्यू बोलते हैं, ये सब ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन के अंदर आता है। और इसको समझने के लिए भी हमें यहाँ पे हम आपको सिखाएंगे कि ये डॉटेड लाइंस का क्या मीनिंग है, डॉटेड लाइन क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये टेपर लाइन आ रही है तो वो यहाँ पे कहाँ पे रिप्रेजेंट कर रही है और वो रिब का काम कर रही है या कौन सा किस टाइप का कट है। तो ऑर्थोग्राफिक को रीड करना भी हम लोग इसके अंदर सिखाएंगे। और इसके बाद मैं आपको काफ़ी सारी इसके अंदर एक्सरसाइज कराऊंगा, मीन्स 30+ एक्सरसाइज आपकी इसमें हो जाएंगी, जिसके अंदर हम प्लास्टिक के जो पार्ट्स हैं उन्हीं की ही मॉडलिंग सीखेंगे। कौन कौन से टूल की हेल्प से सॉलिड मॉडलिंग को, सरफेसिंग को, शीट मेटल को यूज़ करके कैसे हम पार्ट को डिज़ाइन करेंगे, वो सब इसके अंदर हम लोग कवर करेंगे। ड्राइंग की एक ये बहुत अच्छी बुक आती है मशीन ड्राइंग की, इसके अंदर आपको काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट मिल जाएंगे। इसकी हेल्प से मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा समझाने की, सिखाने की।
कि कौन सा व्यू हमारा टॉप है, कौन सा फ्रंट व्यू है, डायमेंशन कैसे देखी जाए, कौन कौन से पार्ट की कौन कौन सी ड्राइंग है। ऐसे इसके अंदर काफ़ी सारे एग्जाम्पल हमें मिल जाएंगे, काफ़ी सारे मिल जाएंगे। इसमें 30+ मैं आपको करा दूंगा। उसके अलावा ये जो बुक होगी ये भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और इसके अंदर से आप पार्ट्स को देख के कैसे बनाएंगे वो बनाइए, प्रॉब्लम आती है मैं आपको हेल्प करूंगा, वो सब भी इसके अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं। ये ड्राइंग के कॉन्सेप्ट, ऑर्थोग्राफिक, उन सबको समझने के लिए सबसे बेस्ट बुक है। अगर आप खुद से करना चाहते हैं तो भी आप इस बुक को ले सकते हैं। ये बुक है हमारे पास मशीन ड्राइंग की। और मॉडलिंग के अंदर जो प्लास्टिक के पार्ट्स होते हैं वो सब मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से बनेंगे, कैसे डायमेंशन निकालनी है और उनकी भी प्रैक्टिस कराऊंगा मैं आपको। और ये इस टाइप के प्लास्टिक के पार्ट हैं, कुछ असेंबलीज हैं, कुछ पार्ट हैं, तो किस तरीके से हम लेंगे, किस तरीके से बनाएंगे, वो सब भी इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से लेना है। ये भी एक शोकेस है, डिज़ाइन है और कैसे हमने इसको बनाया है वो हिस्ट्री भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ये असेंबली से प्लास्टिक का पार्ट, इस टाइप के पार्ट, ये भी कुछ प्लास्टिक के ही पार्ट हैं, ये भी प्लास्टिक का ही पूरा पार्ट है। और ये इसका पार्ट नेविगेटर, ये पूरा प्लास्टिक का मॉडल है और किस तरीके से हमने बनाया है। इसमें जो भी प्लास्टिक पार्ट्स मैं आपसे बनवाऊंगा उसको स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से हमें बनाने हैं। फर्स्ट स्टेप में कैसे स्केच बनेगा, कौन सी कमांड लगा के इसको 3D में कन्वर्ट करेंगे, कहाँ से इसको राउंड करना है, कौन सी कमांड से इसको हॉलो करना है, कैसे ज्वाइन करना है, वो सब इसके अंदर हम लोग कवर करेंगे। ये मैं आपको दिखाता भी हूँ। ये देखिए, ये वाला पार्ट है मेरे पास, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। ये इस टाइप का एक प्लास्टिक का पार्ट है। तो जब इसको आपको बनाना है तो लास्ट में कौन सा वर्क किया है, आप इसको यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं। रिब है, ये रिब आप हटा दिया, स्केच हटा दिया हमने, डाटा प्लेन जॉइन को हटा दिया, एक्सट्रूड को हटा दिया, शेल को हटा दिया। ये सब एक बाय स्टेप बाय स्टेप सब ऑप्शन के अंदर यूज़ होंगे, उनको आप सुप्रेस कर सकते हैं। सुप्रेस से हाइड हो गया। स्केचेस अभी हैं लेकिन ये अभी हिडन मोड में है इसलिए शो नहीं हो रहे हैं, लेकिन जब शो करेंगे तो आपको दिखाई देंगे। तो आप इसको क्लिक करते जाएंगे तो आपको दिखता जाएगा कि हमने कौन से स्टेप यूज़ किया है और क्या बनाया है। यहाँ से गोल घुमा के देखिए, अभी इस टाइप से बनाए। फिर अगला एक्सट्रूड करते हैं तो उससे क्या हुआ, ये वाला मैंने बनाया ऊपर का। फिर कुछ डिलीट फेस को अप्लाई किया और ये डिलीट फेस को अप्लाई किया और फिर यहाँ से हमने एज लिया, एज का प्लेट, ये दोनों प्लेट लगा दी। फिर एज ब्लेंड यहाँ पे कर दिया, शेल करा और घुमा के देखिए फॉलो हो गया है।
इसके बाद एक्सट्रूड किया है, एक्सट्रूड को घुमा के देखिए ये एक्सट्रूड हो गया हमारा। फिर एक्सट्रूड किया, फॉलो कर दिया, यूनाइट कर दिया, नीचे वाला अलग था उसको साथ में यूनाइट कर दिया। फिर हमने इस पर रिब लगाया, कौन सा है रिब, घुमा के देखिए ये वाला एक रिब और फिर इस तरफ वाला रिब। तो स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा ये समझाया जाएगा किस तरीके से मॉडल को बनाना है, जनरेट करना है। सो प्लास्टिक injection molding में यूज़ होने वाले जो पार्ट्स हैं उनकी मैं 30+ एक्सरसाइज आपको करवाऊंगा। इससे आपका बेनिफिट क्या होगा कि आपका मॉडल कहाँ से स्टार्ट करना है, किस तरीके से बनाना है, वो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। और कोर्स कंप्लीट होने के बाद भी इन फ्यूचर कभी प्रॉब्लम आती है आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो इसमें अभी 50% का हम लोग डिस्काउंट दे रहे हैं और आप व्हाट्सएप कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं, करना चाहते हैं तो। और अगर आप चाहते हैं कि इसकी एक फ्री सीरीज़ यूट्यूब पे मैं अपलोड करूँ तो आप मुझे कमेंट करिएगा, वो कमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर ज़्यादा कमेंट आएंगे, आप लोगों की रिक्वेस्ट ज़्यादा आएगी, तो मैं इसके एक पूरी मॉडलिंग की, प्लास्टिक injection molding के मॉडल को जनरेट करने की पूरी एक सीरीज़, जो ये कोर्स है इसकी पूरी सीरीज़ मैं यूट्यूब पर अपलोड कर दूँगा, ठीक है। सो इसके थ्रू जो मेन आपको फ़ायदा होगा, आपको जो ड्राइंग रीडिंग करने में प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। So thank you guys for watching this. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।